Hello friends, welcome back to planned investment. आज हम लोग एक नए स्टॉक के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, अभी हम लोग जो भी बात कर रहे हैं ऐसे शेयर्स के बारे में बात कर रहे हैं जो थर्टी नाइन रुपीज़ के अंदर अवेलेबल है और इसमें आप अगर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हम लोग जो भी शेयर आपके पास लेके आते हैं वो अच्छे फंडामेंटल्स के शेयर होते हैं और कम से कम प्राइस में होते हैं। तो आप जो भी शेयर चाहें हमारे इसमें से सेलेक्ट करके अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र के एडवाइस से आप इसको ख़रीद सकते हैं। तो आज जो हमारे लिस्ट में शेयर है वो है nhpc. तो nhpc का जो अभी करंट प्राइस चल रहा है वो बाईस रुपये के आसपास चल रहा है और जो इसका 52 वीक्स लो है वो फिफ्टीन रुपीज़ है और 52 वीक्स हाई जो है वो ट्वेंटी नाइन रुपीज़ है। कंपनी के फंडामेंटल्स बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। अगर इसमें देखते हैं तो और कंपनी का जो बुक वैल्यू दिखा रहा है वो ट्वेंटी नाइन दिखा रहा है, मतलब अभी अपने बुक वैल्यू के नीचे चल रही है। जो शेयर का प्राइस है वो बुक वैल्यू के नीचे है। प्लस कंपनी 14.6 परसेंट का सिक्स ज़ीरो परसेंट का डिविडेंड भी पे करती है और कंपनी के फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे हैं। अगर आप चाहें तो इसमें इन्वेस्ट करके अच्छा पैसा बना सकते हैं, लेकिन इसके लिए एक बार अपने आप फाइनेंशियल एडवाइज़र से एक बार कंफर्म कर लीजिए, क्योंकि हमारे हिसाब से तो शेयर बहुत अच्छा है, लेकिन फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट करके तभी इन शेयर को ख़रीदिए, क्योंकि multibagger शेयर्स हैं, कम इन्वेस्टमेंट में आपको ज़्यादा प्रॉफिट दे सकते हैं। और इसका सेक्टर इतना अच्छा है, पावर जनरेशन सेक्टर से है, जिसका फ्यूचर में ग्रोथ ही ग्रोथ है। लेकिन जब भी इसमें इन्वेस्ट करिएगा आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करिएगा, शॉर्ट टर्म के लिए प्लीज़ इसमें इन्वेस्ट मत करिएगा। और हमारे जो भी शेयर्स होते हैं हम लोग लॉन्ग टर्म के लिए ही रिकमेंड करते हैं। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। Thank you.